स्पेसएक्स का पोलारिस डॉन क्रू आज 15 सितंबर को पृथ्वी पर वापस लौट आया है। ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट ने दोपहर एक बजकर छह मिनट पर फ्लोरिडा के ड्राई टॉर्टोगस कोस्ट पर लैंडिंग की। वायुमंडल में प्रवेश करते समय स्पेसक्राफ्ट की रफ्तार सत्ताईस हजार किलोमीटर प्रति घंटा थी और हवा के घर्षण की वजह से तापमान 1900 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया था। चार मीटर चौड़े ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट के नीचे लगे हीट शील्ड ने एस्ट्रोनॉट्स को इस तापमान से सुरक्षित रखा। एलॉन मस्क की कंपनी के फाल्कन 9 रॉकेट से पोलारिस डॉन मिशन को 10 सितंबर को लॉन्च किया गया था। पाँच दिन के इस मिशन में चार एस्ट्रोनॉट जिस ऑर्बिट में गए थे, उसमें 50 साल से ज़्यादा समय से कोई एस्ट्रोनॉट नहीं गया है। आपको बता दें कि किसी भी स्पेस मिशन का सबसे मुश्किल हिस्सा पृथ्वी पर लौटना होता है। इसकी रफ्तार को ज़्यादा धीमा करने के लिए पैराशूट खोले गए और पानी में लैंडिंग कराई गई। वहां पहले से मौजूद बचाव दल की मदद से इन्हें सेफ्टी चेक के बाद पानी से बाहर लाया गया।